हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? माफ़ कीजिएगा, आज मेरी ये वीडियो आई थिंक दिन की दसवीं वीडियो है मेरी। मेरी दो बारह वीडियो मैंने बोला था कि रोज़ आया करेंगी, पर आज मुझे कुछ प्रमोशन वीडियोस शूट करनी थी, जिसकी वजह से मेरी दो वीडियो <laughs> आप समझ ही सकते हो कि कम हो गई हैं। क्योंकि कोशिश करूँगी अगर फिर भी मेरे से बन पाई तो रात को मैं एक कोशिश करूँगी फिर भी कि ग्यारह बारह वीडियो कर पाऊँ। तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हो आप देख लीजिए। ज़िंदगी में पहली बार मैंने भी मॉडलिंग करी है, ये देखिए इस तरीके से। कैसी लग रही हूँ बताइएगा ज़रूर। ये जो सैंडल्स आपको मेरे पाँव में दिख रहे हैं ना, ये सैंडल्स मैंने ख़रीदे थे, बट आज मेरे पास ये सैंडल्स नहीं हैं। आप पूछोगे कि निधि ये सैंडल्स कहाँ गए, तो मैं बता देती हूँ। ये जो सैंडल्स मुझे बहुत सुंदर लगते थे, बहुत प्यारे लगते थे, लेकिन मैंने ये रिटर्न करवा दिए थे दुकान पर वापस, क्योंकि ये महंगे थे काफ़ी, करीबन ये हज़ार रुपये की रेंज के थे सैंडल्स जो आपको मेरे पाँव में दिख रहे हैं, और ये इतने महंगे थे और मुझे पता था कि ये दोबारा मेरे इस्तेमाल में नहीं आएंगे, क्योंकि इतनी हील्स मैं नॉर्मली पहनती नहीं हूँ और डे टू डे लाइफ में इतने काम नहीं आते हैं। तो वैसे फिर मैं बाथरूम चप्पल एक्सचेंज करवा के दूसरी ले आई थी। तो यहाँ पर देखिए सर मुझे अच्छे से बता रहे थे कि निधि देखो इस तरीके से आप पोज़ बनाओ, उस तरीके से पोज़ बनाओ, तो मैं बना रही थी। और यहाँ पे मैं बता देती हूँ, इस वीडियो में मैं आपको मैं थोड़ी पतली लग रही होंगी, पतली लग रही हूँ या मोटी लग रही हूँ पता नहीं, क्योंकि अभी फ़िलहाल तो मैं गोलू मोलू सी हो रखी हूँ, इस टाइम भी मैं बहुत पतली तो नहीं थी। तो ये टी कपड़े मैंने नए ख़रीदे थे, दुकान पर गई थी और देखो ये पीले कलर की येलो टी शर्ट लेकर आई थी, साथ में ये जीन्स लेकर आई थी। और ये जीन्स मैंने करीबन दो साल से मैं पहनने लग रही हूँ, आप भी जानते हो। तो ये मेरा एक फ़ोटो शूट था जो कि मैंने करवाया था बहुत आज से दो साल पहले, जब मेरे हस्बैंड अगस्त के महीने में करवाया था मैंने, हाँ ये फ़ोटो शूट। तो यहाँ पे ना चेंजिंग रूम था जहाँ पे आप अपने कपड़े चेंज कर सकते हो। और उस दिन मैंने आज भी याद है, मैंने बहुत सारी टी शर्ट्स खरीदी थी, दुकान पे गई थी और टी शर्ट लेकर आई थी। ये दिखाती हूँ मैं आप लोगों को। ये मेरे लिए एक बहुत ही यादगार दिन था और मैं इस दिन को कभी नहीं भूल सकती, क्योंकि मैंने ज़िंदगी में पहली बार इस तरीके का कुछ काम करा था। तो इसीलिए आज मैं आपके साथ शेयर करना चाह रही थी ये वीडियो। तो देखिए प्लीज़ आप लोग कमेंट करने से पहले ना वीडियो को पूरा देखा कीजिए, तभी आपको समझ आएगा। और मैं कितनी बेवकूफ़ हूँ, देखना टावल नहीं लेकर आई, वो तौलिए से मुंह पोछा जाता है ना, मैंने अपने पजामे से ही मुंह पोंछ लिया, क्योंकि उस टाइम मैं कुछ इतना मेरे को इतनी नॉलेज भी नहीं थी। और यहाँ पे मैं मेकअप के नाम पे अपनी तरफ से देखो बस ये लिपस्टिक लगा रही थी, बाल है बस इनको बांध रखा था मैंने, आंखों में थोड़ा सा मैं काजल लगाने लग रही थी। और देखिए उस टाइम ये वीडियो मेरे लिए लेके आना बहुत बड़ी बात होती, क्योंकि ये वीडियो उस टाइम की है जब मेरे हस्बैंड को गुजरे एक ही साल हुआ था। तो उस टाइम जब मैंने ये काम कर दिया था ना, तो लोग हैरान हो गए थे। मुझे आज भी याद है, मुझे इतनी नेगेटिविटी मिली थी यूट्यूब पे कि हाय राम कैसी बेशरम औरत है, अपने पति की कोई वो नहीं है, देखो कैसे मज़े से फ़ोटो शूट करवाती घूम रही है। पति को गुजरे अभी साल हुआ है और देखो कैसे इसके पर निकल आई हैं, ये कैसे कैसे अभी से ऐसी हो गई है, ये तो पता नहीं कहाँ जाके कहाँ ही जाएगी। मतलब इस तरीके की मेरे को कमेंट आ रहे थे उस टाइम जब मैंने वीडियो अपलोड किया। किसी ने ये नहीं सोचा एक लड़की है, इसने मेहनत करी है, देखो Portfolio तैयार किया है अपना, इतनी मेहनत से वीडियो बनाया है इतना अच्छा। नहीं, सबने ये देखा कि हाय इसका तो पति गुजर रखा है और ये देखो कैसे नए नए कपड़े पहन के, सैंडल्स पहन पहन के, देखो ये फुटवियर थे, पहन पहन के कैसे ये एक वीडियो बना रही है। एक्चुअली उस टाइम क्या हुआ था ना, ये मेरे हस्बैंड की जो बरसी थी उससे I think बरसी मतलब जब एक साल उनको गुजरे हुए हो गया था, होने वाला था, तो उससे ना कुछ दिन पहले I think अब कुछ दिनों पहले गई थी ये वीडियो, मतलब था तो कई दिन पुराना लेकिन गया उससे कुछ दिन पहले था। तो लोगों ने ना ऐसे ही कह दिया कि हाँ ये देखिए ना अपने पति की बरसी पे ऐसे घूम रही है पूरा तैयार श्यार होके, बल्कि वो मेरे हस्बैंड की बरसी वाला दिन था भी नहीं, आपको ही मैं ये बात बताती हूँ। लेकिन वो लेकिन लोगों ने ऐसे ही मतलब होता है ना कि बस बात पकड़ लेते हैं, ये सोशल मीडिया है और आप कितना भी समझाओ जो नहीं समझना चाहता वो नहीं समझता। और यहाँ पे देखिए ब्लैक कलर का बैकग्राउंड था, ये फ़ोटोज़ मेरे पास आज भी रखी हैं, कई बार मेरे सामने आ जाती है तो मेरे चेहरे पे एक स्माइल आ जाती है। मैं देखती हूँ ना, मैं सोचती हूँ निधि तूने कैसे कर लिया ये <laughs> ढाई। लेकिन मैं thank you बोलना चाहूँगी जिनकी वजह से मैंने ये Portfolio किया था। एक्चुअली क्या था कि किसी ने मेरे को मेरे साथ मजाक किया था, मेरे को ईमेल किया था कि ना आप अपना Portfolio तैयार कीजिए और हम फिर सिलेक्शन करेंगे, आप दिल्ली आइएगा। मैंने भी सोचा क्या पता सच हो, वो Portfolio मैसेज ईमेल पे आया था, तो मैंने सोचा चलो मैं तैयार करवा लेती हूँ अपना Portfolio. ये देखो ये ड्रेस भी मैंने उसी Portfolio के लिए सुबह ही ख़रीदी थी, ऑरेंज कलर की। ये टॉप मैंने मैंने रील्स बनाई हैं इस टॉप में, मैंने एक दो बार आपको याद ही होगा। तो ये भी काफ़ी मतलब एक्सपेंसिव टॉप था, मैंने ख़रीद लिए थे कपड़े उस टाइम काफ़ी, मतलब एक तो ये था ना कि नहीं अच्छे से अच्छे कपड़े ख़रीदेंगे, तो काफ़ी अच्छे मतलब दुकान से ख़रीद के लाई थी मैं। तो ये देखिए इस तरीके से मैं यहाँ पे जो मुझे मतलब मैंने ज़िंदगी में ये काम नहीं किया, लेकिन जो होता है ना कि हाँ, लेकिन चलो अच्छा एक्सपीरियंस रहा लाइफ में, कभी ऐसा भी काम किया। और अरे यार ब्लैक कलर की टी शर्ट अच्छी लगती है, होनी चाहिए आपके पास फिटिंग की ना, टाइट फिटिंग की। अगर आप पतले हो ना तो आपके पास ब्लू कलर की डेनिम की जीन्स और ब्लैक कलर की एक टी शर्ट तो आपके पास ज़रूर होनी चाहिए। और यहाँ मैंने बाल खुले छोड़े थे, पता है वीडियो में अच्छी लग रही हूँ पर फ़ोटोज़ में कहीं ना कहीं ना अच्छी नहीं लग रही थी इतनी ज़्यादा <laughs> बट कोई नहीं। तो यहाँ पे उन्होंने सर ने मुझे बोला आप ना अपने जूते उतार दीजिए, और यहाँ पे मुझे एक पोज़ बता रहे थे, भाई मुझे तो नहीं पता ये पोज़ वोज़ कैसे बनते हैं, बट फिर भी मैंने कोशिश करी। और लेकिन चलो फ़ोटोज़ ठीक है, फिर भी उस हिसाब से फ़र्स्ट टाइम कोशिश करी थी तो अच्छी आई थी, मतलब ठीक थी, इतनी ख़राब भी नहीं थी। और देखिए आप लोग मेरी प्रॉब्लम्स को समझिए, मुझे इस टाइम पैसों की ज़रूरत है, मुझसे जो बन पा रहा है मैं बना रही हूँ, अपनी तरफ से मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि आपके साथ अच्छे से अच्छा वीडियो शेयर कर पाऊँ, तो मुझे मोटिवेट कीजिए, मुझे ये कहिए कि आप निधि और अच्छा वीडियो लाइए, अच्छे से अच्छा कीजिए, तो ताकि मुझे भी संतुष्टि हो, अच्छा लगे कि हाँ मैं मेहनत कर रही हूँ।
आप मेरे को अच्छे अच्छे कमेंट किया कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट किया कीजिए। देखिए आपका एक लाइक करना वीडियो पे या एक छोटा सा कमेंट करने से, देखिए आप वीडियो देख ही रहे हो, देखते देखते अगर आप कुछ लिख दोगे कमेंट करके तो उससे मुझे अच्छा लगेगा, मुझे खुशी मिलेगी। मैं आप, मैं बहुत पढ़ती हूँ आप लोगों के कमेंट्स, आप यकीन मानो मैं आप लोगों के कमेंट्स की वजह से ही आज ज़िंदा हूँ। अगर मैं इस दुनिया में हूँ तो आप लोगों की वजह से, क्योंकि आप लोगों के ने मुझे बहुत हिम्मत दी। मैं रात को सोने से पहले आप लोगों के कमेंट्स पढ़ती हूँ और तीन साल से पढ़ रही हूँ। मैं जब भी सोने लगती हूँ ना, सबसे पहले अपना सोच, अपना ये यूट्यूब स्टूडियो खोल के मैं आप पढ़ने बैठती हूँ कि आप क्या बोल रहे हो मेरे बारे में। तो अच्छा बोलो बुरा बोलो, बट अच्छा लगता है कि चलो आप लोग एटलीस्ट मेरे बारे में बात कर रहे हो, मुझे अच्छा लगता है कि चलिए मुझे कुछ सजेशन दे रहे हो। तो ये वाली टी शर्ट भी है मेरे पास। और ये कपड़े गए कहाँ यार, मैंने काफ़ी टाइम हो गया टी शर्टें पहनी ही नहीं है, है ना। मैंने, आप याद करो मैंने ये वाली टी शर्ट कब पहनी। मैं मतलब इस, इस वीडियो में मैं अपनी टी शर्ट्स देख रही हूँ ना, तो मुझे लग रहा है यार ये वाली टी शर्ट मेरी कहाँ गई, इधर उधर हो रखे हैं मेरे कपड़े दो चार, मीन्स मतलब ये वाली टी शर्ट्स मेरे सामने ही नहीं आई कहीं, काफ़ी टाइम हो गया मैंने नहीं पहनी है। तो यहाँ पे देखिए ये सीढ़ी के ऊपर पोज था, ये भी पैर रख के ऐसे स्टाइलिश वाला मैंने ये भी किया था। तो हम जिस सोसाइटी में रहते हैं वो बहुत जजमेंटल है, आपको पॉइंट पॉइंट पे जज करते हैं, लेकिन आपको उस जजमेंट से ऊपर उठना है। कहते नहीं है संदीप माहेश्वरी सर कहते हैं सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग। हम लोग अपनी लाइफ में कुछ अच्छा इसलिए नहीं करते सोच के कि लोग क्या कहेंगे, लेकिन एक्चुअल में सच्चाई ये है कि लोग हमारे बारे में सोचते नहीं हैं इतना जितना हम अपने बारे में सोचते हैं कि लोग हमारे बारे में क्या सोचेंगे। उनके पास अपनी ज़िंदगी है, हर कोई अपने बारे में सोचता है। मैं अपने बारे में सोचूंगी, उसी तरीके से दूसरे लोग हैं वो अपने बारे में सोचेंगे। तो हमें ये माइंड से निकाल देना चाहिए कि वो क्या सोचेगा। बस अपनी लाइफ को खुल के जियो, अच्छे से जियो। ज़िंदगी है एक बार मिलती है, अपनी लाइफ में जो आपको चाहिए उसके लिए पूरी मेहनत करो, शिद्दत से करो मेहनत। जैसे मैं आज कर रही हूँ अपने यूट्यूब चैनल के लिए कि हाँ एक दिन मैं अपने चैनल पे, चैनल के लिए नहीं कर रही हूँ, कहीं ना कहीं पैसों के लिए कर रही हूँ। सच्चाई है, अभी मुझे पैसों की ज़रूरत है, तो वीडियोस लाए जा रही हूँ, लाए जा रही हूँ, सिर्फ इस उम्मीद में कि एक दिन मेरा कर्जा मुक्त हो जाऊँगी मैं, मेरे सर से ये लोन का भार उतर जाएगा और मैं थोड़ी सी सांस ले पाऊँगी खुल के। मैं बस वो दिन देखना चाहती हूँ गाइस कि जिस दिन मेरे अकाउंट में, चाहे ज़्यादा नहीं कहती, बीस तीस हज़ार रुपये पड़े हों और मुझे पता है कि मेरे पर किसी की देनदारी ना हो, वो दिन लाना बहुत बड़ी बात है मेरे लिए, क्योंकि डेढ़ साल हो गया यार लोन कर्जा लेके, छः लाख का लोन लिया था मैंने। बहुत बड़ी बात होती है, बिना हस्बैंड के, बिना सपोर्ट के कहाँ से करती इतना पैसा। लेकिन फिर भी आज देखिए मैंने एक लाख अब डेढ़ लाख का बचा हुआ है मेरा लोन।
वो भी करेंगे। ये देखिए फ़ोटोज़ आप जल्दी जल्दी अच्छी अच्छी आई थी, इसमें से मैंने अच्छी अच्छी बढ़िया बढ़िया सिलेक्ट भी कर ली थी। तो जी रात के सवा आठ बज चुके हैं और आपकी एक बात ना बार बार आप जो मुझे कमेंट कर रहे हो, आप मोटे हो रहे हो, मोटे हो रहे हो, जी मैं मोटी हो रही हूँ, लेकिन इस टाइम मुझे मेरे मोटापे से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। देखो मेरा पेट पूरा बढ़ चुका है, मेरा वज़न बहुत बढ़ चुका है, लेकिन मेरे लिए आप समझ सकते हो ना, मेरे लिए अब ये है इस टाइम कि मेरे लिए मेरा वज़न मैटर नहीं करता, मेरी शक्ल मैटर नहीं करती, मेरी सूरत मैटर नहीं करती, मैं कैसी दिखती हूँ फ़र्क नहीं पड़ता। मेरे लिए बस फ़र्क इतना पड़ता है कि मेरे को मेरा कर्जा ख़त्म करना है अपनी ज़िंदगी से। इस कर्जे वाली ज़िंदगी में मैं और नहीं रह सकती हूँ, मुझे अपने आप को लोन मुक्त करना है। डेढ़ लाख का लोन है, मेहनत करूँगी क्योंकि मैं जल्दी से जल्दी इसलिए ख़त्म करना चाहती हूँ क्योंकि मैं टेंशन फ्री होना चाहती हूँ। मेरे को पता है, मैं ना जब से मैंने ये लोन लिया था ना छः लाख का, मैं टेंशन मेरे अंदर रहती ही रहती है। मैं पहले जितनी जैसे रिलैक्स नहीं रह पाई, पहले मेरे अकाउंट में एक बार पाँच छः लाख रुपए थे, मैं फिर टेंशन फ्री रहती थी। मुझे लगता था यार मेरे पास पैसे हैं, कोई भी दिक्कत आई पड़ा है पैसा। फिर मैंने वो पैसे प्रॉपर्टी में लगा दिए और लोन और ले लिया छः लाख का ऊपर से। तो उसके बाद से ना मैं पिछले डेढ़ साल से मेरे को पता नहीं क्यों इतनी टेंशन मेरे को पहले नहीं थी, लेकिन अब रहती है। पैसा पैसा, पैसे की टेंशन। तो वही टेंशन मेरे को पता है कि अब मेरा अगर ये लोन मेरे को मैं सोचूं धीरे धीरे मुझे उतार दूंगी, कर दूंगी, तो मेरे टेंशन बनी रहेगी दिमाग में। मेरे को लगता है एक बारी मेहनत कर लूँ अच्छे वाली और ये ख़त्म ही करूँ ये लोन वाली, लोन की कहानी कि मेरे पास, मेरे ऊपर कोई लोन नहीं है भाई, मेरे को ये ख़त्म करना है। मैं इसीलिए लगी हुई हूँ, मेहनत कर रही हूँ इस टाइम। विहान को थोड़ा सा जुकाम हो गया अभी इस टाइम, क्योंकि दो तीन दिन ठंड का मौसम था, बाहर खेलता रहा, होना ही था। मैंने तो पहले ही पता था ठंडी ठंडी हवा में खेला खेला, अब कोई नहीं, दो चार दिन आराम करेगा। सॉलिड फूड नहीं खा रहा बिल्कुल भी। सुबह दूध पिलाया, अभी शाम को दूध पिलाया लिक्विड में, और स्ट्रॉबेरी खाई बस, थोड़ा बहुत बस स्ट्रॉबेरी खाई है, वो उसको पसंद है इसलिए खा ली इसने। दोपहर को धूप में बैठा के खिलाई थी। और अन्न नहीं खा रहा, अन्न किसी भी तरीके का नहीं खा रहा, क्योंकि जी अंदर से ठीक नहीं है ना, अभी धीरे धीरे ठीक होगा, अभी गर्म दूध पिया है, ऐसे थोड़ा सा दूध लिक्विड भी पीता रहे, बस कुछ भी ले, बस जाता रहे शरीर में, वो हो जाएगा, ठीक हो जाएगा मेरा बच्चा। बाकी अब उसको उसको बस गले लगा के सो जाती हूँ। बाकी बस भगवान जी से बस एक ही बात मानी, मांगी है मैंने, मेरा ये फरवरी कामयाब कर दो भगवान जी, बस आपसे और कुछ नहीं चाहिए। फरवरी का महीना मेरी मेहनत सफल कर दो। मेरे को बस भगवान जी से कॉपी पे लिख रखा है मैंने कि भगवान जी बस इतना करवा दो इस महीने मेरा, कि मार्च के महीने में फरवरी की सैलरी ना मार्च के महीने में आती है हमारी, मार्च के भी आखिरी में। ऐसा नहीं होता कि उनतीस फरवरी की सैलरी हमारी एक या दो मार्च को आएगी, अगले महीने के आखिरी में जाके आती है। तो इसी उम्मीद में मैं बैठी हूँ कि मेरी इस महीने मेहनत कर करा के किसी तरीके से मैं कुछ इतना पैसा कर लूँ कर लूँ किसी तरीके से, मेरी कोई वीडियो सौ रुपये कमाए, कोई डेढ़ सौ रुपये कमाए, कोई दो सौ रुपये कमाए, तब जाके भी दस दस वीडियो डाल रही हूँ कि किसी तरीके से मेरे कुछ पैसे बने।
थोड़े बहुत बने, जो थोड़ा थोड़ा कहते हैं ना कि मान लो मैं तीन वीडियो डालती थी दिन की और रोज़ के मेरे एक वीडियो से मान लो मेरे ढाई सौ, दो सौ, ढाई सौ रुपये बन भी जाते थे एक वीडियो से। तो दिन का मान लो छः सौ, सात सौ रुपये कमा रही थी। तो अब मैंने वही कोशिश कर रही हूँ वीडियो बढ़ा बढ़ा के कि किसी तरीके से मान लो एक वीडियो मेरी दो सौ भी कमाए तो दो सौ कमा के भी अगर मैं दस वीडियो डाल लूँ तो सोचो मैं अगर दो हज़ार रुपये एक दिन का निकाल सकती हूँ, अगर मैं कोशिश करूँ तो। वही कोशिश मैं कर रही हूँ इस टाइम कि काम कर करके कर करके किसी तरीके से इतना काम कर लूँ मैं कि मेरा ये सिर से बस मैं आपको बस वो वीडियो ले आऊँ कि मैं बस घर का लोन ख़त्म कर दूँ, अपना एक, अपने ऊपर से सारा लोन ख़त्म करना है, उसके बाद कोशिश रहेगी कि दोनों घरों की रजिस्ट्री करवा के मैं फिर एक पूजा करवा लूँगी, पूजा करवाऊँगी, फिर थोड़ी सी प्रसाद बंटवा लूँगी कि मतलब सारा काम हो गया इस तरीके से। एंड करती हूँ वीडियो का, अगर हो पाया तो आज एक और वीडियो ले आऊँगी। नहीं हो पाया तो कह नहीं सकती कुछ क्योंकि लेट हो गया काफ़ी, फिर भी सोचूँगी मैं इस बारे में कि ला सकती नहीं, ले आती आज मैं बारह वीडियो, दस वीडियो गई है आज मेरी सुबह से, क्योंकि मेरी आज दो घंटे मैंने प्रमोशन वीडियो शूट करी हैं, उसमें टाइम लग गया ना, आप समझिए। ठीक है जी, बाय बाय, टेक केयर।